हेलो दोस्तों, स्वागत है आज की एक नई वीडियो में। दोस्तों आज हम आपको जयशंकर प्रसाद का जीवन परिचय लिखना बताएंगे और दोस्तों इसको आपको एग्जाम में कैसे लिखना है ताकि आपका टाइम जो है बहुत कम लगे और मार्क्स आपको फुल मिले, ठीक है। ताकि देखिए किताब के हिसाब से यदि याद करेंगे तो जयशंकर प्रसाद का जीवन परिचय जो है वो कम से कम दो पेज में चला जाएगा और विद्या क्वेश्चन बैंक के हिसाब से या फिर और किसी क्वेश्चन बैंक के हिसाब से याद करेंगे तब आपको ज़्यादा टाइम लगेगा और बहुत ज़्यादा रहता है एग्जाम में लिखने में, रियली ये बहुत ज़्यादा टाइम लेता है, ठीक है दोस्तों। तो एग्जाम में कैसे लिखना है एकदम छोटा सा मैंने लिख करके बताया है, उतना ही लिखना है कि जितने का आपको फुल नंबर मिले। देखिए जो जीवन परिचय होता है वो तीन नंबर का आता है, जिसमें क्या होता है कि दो नंबर जीवन परिचय का होता है और एक नंबर रचना का होता है। तो हमें ज़्यादा नहीं निकलना चा-, लिखना चाहिए क्योंकि दो नंबर के लिए हमें दो चार पेज नहीं लिखना चाहिए, कम से कम आधा पेज से थोड़ा बहुत ज़्यादा रहना चाहिए बस। तो इस वीडियो को अंत तक देखें और जितना इसमें बताया गया है बस इतना ही आपको लिखना है, इसी तरीके से लिखना है, ठीक है। ये नहीं कि आपको नया याद करना पड़ेगा, आपने जो भी याद किया है बस इससे मैनेज कर लेना है कि कितना आपको कैसे लिखना है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखो, सर्वप्रथम देखिए यहाँ पर मैं बताता हूँ कैसे मैंने इसको लिखा है। तो देखो लिखा है मैंने किताब से ही, लेकिन मुख्य मुख्य पॉइंट को, ठीक है, जितने में आपको फुल मार्क्स मिले। तो यहाँ पर देखो जयशंकर प्रसाद का जन्म सन अठारह सौ नवासी ईस्वी में, कब हुआ था? अठारह सौ नवासी ईस्वी में काशी में हुआ था, ठीक है, काशी में हुआ था। अब किताब में कैसे लिखा है कि जयशंकर प्रसाद का जन्म सन अठारह सौ नवासी में काशी के प्रसिद्ध वैश्य परिवार में, तो ज़्यादा बड़ा करके लिखा है। तो उतना ही आपको लिखना है कि जितने में स्पष्ट वाक्य हो जाए। उसमें भी हमें जन्म का पता लग रहा है, लेकिन उसमें हमें ज़्यादा बड़ा वाक्य लिखना पड़ रहा है। लेकिन इसमें कैसे काशी में हुआ था, एकदम इजी वाक्य में अर्थ इसका वही निकलता है, ठीक है। और रही बात परिवार के बारे में, तो नेक्स्ट लाइन में इनका परिवार सुंघनी साहू के नाम से प्रसिद्ध था, ठीक है, सुंघनी साहू के नाम से इनका परिवार प्रसिद्ध था। इनके पिता का नाम देवी प्रसाद था। अब उसमें क्या दिया गया है बुक में कि पिता का नाम देवी प्रसाद था, जो बहुत ही ज़्यादा साहित्य के प्रेमी थे, ठीक है। तो उतना हमें लिखने की ज़रूरत नहीं है, हम जयशंकर प्रसाद का जीवन परिचय लिख रहे हैं तो मेन मेन पॉइंट लिखेंगे, ठीक है, जितने में हमें फुल मार्क्स मिले, अलावा चीज़ें हमें लिखने की ज़रूरत नहीं है। प्रसाद जी ने नौ वर्ष की आयु में एक कविता की रचना किया था, ठीक है, एक कविता की रचना किया जिसे पढ़ करके इनके पिता ने इन्हें क्या बनने का आशीर्वाद दिया था, महान कवि बनने का आशीर्वाद दिया था इनके पिता ने पढ़ करके, ठीक है। उसके बाद देखिए इसमें कैसे हमने लिखा है, किताबें में बहुत बड़ा छप करके लिखा है, लेकिन इसमें कैसे हमने इसको छोटा किया है। देखो बाल्यावस्था में ही इनके माता-पिता और छोटे भाई की मृत्यु हो गई थी, ठीक है, बाल्यावस्था में ही। और आगे क्या है, इनकी शिक्षा दीक्षा का प्रबंध इनके बड़े भाई श्री शंभूनाथ जी ने किया था। इनकी शिक्षा दीक्षा का जो प्रबंध किया इनके बड़े भाई श्री शंभूनाथ जी ने ही किया था। जब ये सत्रह वर्ष के थे तभी क्या हुआ कि इनके बड़े भाई की भी मृत्यु हो गई। जब ये सत्रह वर्ष के थे तब इनके बड़े भाई जो शंभूनाथ जी थे उनकी भी मृत्यु हो गई। अब ऐसी स्थिति में इनके ऊपर क्या प्रभाव पड़ा कि इन्होंने तीन शादियां किया, ठीक है, इन्होंने तीन शादियां की, परंतु तीनों ही पत्नियों की असमय मृत्यु हो गई। तीनों ही पत्नी जो थी, पत्नियां जो थी वो क्या हुई, असमय यानी बेसमय मर गई, कोई समय उनका यानी कि बिना किसी निश्चित समय के, ठीक है। संघर्ष और चिंताओं ने इनके स्वास्थ्य को बहुत हानि पहुंचाई। इन्होंने जितना संघर्ष किया और ये अनेक प्रकार की चिंताओं यानी कि इनके घर के जितने भी सदस्य थे वो सभी बारी बारी से ख़त्म होते जाते थे, मरते जाते थे, तब इनके ऊपर क्या हुआ, बहुत ही ज़्यादा चिंताएं सताने लगी और अत्यंत संघर्ष ने इनका क्या किया, बहुत ज़्यादा स्वास्थ्य को हानि पहुंचाई। और क्या हुआ, इसी बीच क्षय रोग से ये पीड़ित थे और क्षय रोग से पीड़ित होने के कारण सन उन्नीस सौ सैंतीस में, ठीक है, उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में इनका क्या हो गया दोस्तों, निधन हो गया। उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई। अब देखिए एग्जाम में क्या करता है, रचनाओं के बारे में देखिए, वहाँ पर कहता है कि रचनाएं लिखिए, तो रचनाएं लिखिए कहे तब आपको पांच रचनाएं न्यूनतम लिख देना है। लेकिन जब कहे एक रचना का नाम लिखिए तो ओनली ओनली आपको एक रचना, कोई भी रचना लिख सकते हैं। लेकिन जब रचनाएं कहें तब आप वहाँ पर चार पांच न्यूनतम रचनाएं दे सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपको जयशंकर प्रसाद की जीवन परिचय जो है वो लिखना है। तो यदि वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, जिससे नए नए वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे।